नमस्कार, खबरे जार्खन में आपका स्वागत है, मैं हूँ रोज दुराउं और अब समाचार विस्तार से राजे में महागट बंधन सरकार के कल तीन साल पूरे हो रहे हैं मुख्यमंत्री हे मनसोरे ने आज प्रेस कॉन्फरेंस कर राजे सरकार के तीन सालों की उपलब्धियां गिनाई उन्होंने कहा कि कई चुनोतियों के बावजूद दलितों, आदिवासियों और वंचितों के लिए काम किया गया है उन्होंने उम्मीद जाहिर करते वे कहा कि जिस रफ्तार से विकास की गती को अंजाम दिया जा रहा है ऐसे में राजी को आगे बढ़ने से नहीं रुका जा सकता अनेक सहीद वीर सपूतों का ये सपना था कि राज अलग होगा आदिवासी दलीद पिछड़े अलफसक्यकों का जीवन अस्तर में सुधार होगा लेकिन दुर्भागी की बात है बड़े सुन्यूजित तरीके से इन वर्गों को आज भी उसी हाल पे छोड़ने का उसी हाल में रहने के लिए योजनाबत तरीके से इन वर्गों को विवस्किया जा रहा है आज आप देखेंगे चुकि जो हमारे मुख्य विपक्षी लोग है वो देश के पैवाने पे भी काभीज है देश के नितिनिर्धारन कर रहे हैं और आप जानते होंगे कि देश का सबसे अधिक गरामिन छेतर के जो नौजवान वो लोग अपने रोजगार के लिए नौकरियों के लिए सबसे अधिक सेनिय भल में उनकी रिकूटमेंट होती है रेलवे में लोग बड़े पैमाने में नौकरी करने जाते थे रेल में रोजगार को लेके क्या इस्तिती उत्पन हुई है वो आप लोग के सामने रहा सेनिय भल में निपती की क्या इस्तिती रही वो आपके सामने रहा है बैंकों में रोजगार को लेके क्या इस्तिती बनी वो आपके सामने रहा आज देश में बेरोजगारों का पहाल खड़ा हो चुका है और रोजगार लगभगबन और छोटे मुटे जो उद्योग थे छोटे मजोले वाले इन लोगों ने तो जो कोरोना में जो इनको मार पड़ी और नोटवंदी ने जो कमर तोड़ा उससे अभी भी उफ़र नी पाए आखिर ये वर्ग जाएगा तो ये बहुत बड़ा चिंता का विश्य है आज बड़े चिंता का विश्य है कि आज इस भौतिक वादिग्यों में जब हम चांद पर बसने का सपना पालना से हम लोगों ने शुरू कर दिया वहीं हमारे देश के विभिन राज्यों में महिलाओं के उपर बहुत ही कहा जाए कि इसको बया नहीं किया जा सकता इस तरीके के घटनाएं या उत्पिड़न शुरू हो चुके हैं हाला कि महिला उत्पिड़न तो होता ही रहा या खेर इस राज में तो बहुत पहले से भी चला आ रहा था जो हाला कि मैंने जो सोचा है जो मेरा अगला साल सुरू होगा वो साल इंप्लिमेंटेशन का होगा और मुझे लगता है जितना हम लोगों ने इस राज के लिए और इस राज के आने वाले कई पिड़ियों तक के लिए जो हम लोगों ने तैयारियां की है जो मैं पहले भी कहा कि ये पिछ़़े राज्यों में से एक आता है अब 20 सालों में क्यों ये आगे नहीं बढ़ पाया ये बहुत दुर्भाग की बात है और ये बहुत चिंदा का भी से है आज मैं पूरी तरीके से इस जो पिछ़़ापन का जो धबा है इसको खतम करने का हमारा प्रयास और विकासिल राज्यों के दौर में इसको सामिल कराना आज इसको लेके कई उद्योग पॉलिसीज हम लोगों ने जो लाउंच किया काफी लोगों ने सराहा और कई लोग आने भी लगे थे आप लोगों ने देखा डालमिया सिमेंट पूल आकर के इस्टेबलिस्ट भी हो गया प्रोडेक्शन भी चालो गया उद्गाटन भी हो गया कब का हो चुका जैसे कि आजीम पिरेम जी फाउंडेशन को भी हम लोगों ने किया वो भी आप यहां बहुत जल्द यह में आ जाएंगे और कई उद्ध्योगों ने काफी उत्सा वर्दक संदेश भी दिया और एक इधर राजे की मुखे विपक्षी पाठी भाजपा ने हेमन सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया है भाजपा विधायक दल के नेता बाबुलाल मरांडी ने कहा है कि राजे सरकार ने इन तीन सालों में जनता को दिक भरमित किया है उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि राजे में भृष्टचार और लूट का बोल बाला रहा है हमन सोरेन की अगवाई वाली जारखन सरकार अपने तीन साल पूरा करने का जश्न मना रही है अखिर वो जश्न मनाने की कितनी हगदार है हम समझते हैं भारतिय जनता पार्टी के विदायक दल के नेता बावुलाल मरांडी जी से सर सरकार को हग है जश्न मनाने का दीए तीन साल उनके लिए पुरा हो उनके लिए तो काफी मैने रखता है अगर कोई बिना काम के तीन साल अपने कार्ट कल को पुरा करता है तो उनके लिए तो ये बड़ी उपलब दी है लेकिन तीन वर्शों का जो कार्ट कल रहा है हमन सुरिंकी जारखन की जनता के लिए वो बहुत ही निरासा जनक रहा है बलके आज मैं कहुँगा कि जारखन में चाहे आदिवासी हो दलीत हो मेला हो नवजवान हो जाह किशान हो या गाउं हो सब लोग इस सरकार से आज के तारिख में आपको दुखी मिलेंगे सब को इनोंने दुखी किया है क्या कहें हैं कि जिस तरीके से सरकार अपना गुंगान कर रही है कि उन्हें जो जन्ता के मुद्दे थे उन्होंने जो प्रॉमिसेस किये थे चुनाव में वो सारा पूरा किया और जो उब्चुनाव हुए है उद्धी उस ganze सरकार का ये दावा है कि हम जन्ता के विश्वास पर खड़े उतर रहे हैं तो आज उन्होंने कौन सा वादा उन्होंने पूरा किया जारकन की जन्ता को तो बता भी ना आज तो लड़के सब्सक्राइब गूम रहे हैं उन्हें तो दोजार इकीस से जैसे 19 में सरकार बनी थी और 2020 से बजट सब्सक्राइब जवानों को क्या का था इन्होंने आपको रोजगार देंगे रोजगार ने देंगे तो बता देंगे कई एक वर्ज को इन्होंने नियुक्ती वर्ज घोसित किया लेकिन आज यह अहलत क्या है ना नियुक्ती हुई ना रोजगार मिला ना किसे को बता मिला आप तो लड़का यह रो रहे अरीयल में जिस धंग से लड़कों के भावी से को इन्होंने वरवात किया तो मैं नहीं समझता हूं कि आज से पाहले किसी भी सरकार किसी की भी सरकार है इतनी दुरगति नौ-जवान के रही हो यह पाहली सरकार ने इतनी दुरगति रही है तो क्या सर आप कह र संधाल परगणा में जिस तरके किसे क्राइम के की से जा रहे हैं और जो लगतार आप आरूप भी लगा रहे हैं कि बालू का लूट हो रहा है कोईले की लूट हो रही है सब जगा लूट मची हुए तो ऐसे में फिर सरकार किस बाद का लूरा पिट रही है अब यह तो उनसे हैं आप लोग पूछेंगे तो वह बता पाएंगे आज साहई दोप्रेश से मिलने वाले हैं बही आप 1932 की बात करते हैं 1932 में उन्हों नहीं क्या किया कुछ भी नहीं किया यात्रा निकाल रहे हैं अभार व्यक्त कर रहे हैं वह एक तो आपको कोई कानून बनाने का कोई राइट नहीं है कानून तो अगर आप तो शंविधान को देखेंगे जो राज सरकार को हग है कि राज सरकार के जो अधिकार छेत्र में है वो काम करेंगे जो राज सरकार के अधिकार के छेत्र में नहीं है वो कानूर नहीं बना सकते हैं अधिक सदिक वो कर सकते हैं कि विधान सभा से को एक ले करके वो केंद्र को भेज सकते हैं लोगतंत्र में विपक्ष की उतनी महत्पुर्ण भूमिका होती है और अगर सकारात्मक भूमिका निभाने के लिए विपक्ष तयार है तो ऐसे हम चाहते हैं कि सरकार के आपकी तरब से कुछ सजेशन होने चाहिए तकि आगले दो सालों में कुछ करेंगे उदे चाहता है मेरे पास बहुमद है हम कुछ भी कर लेंगे चलो भईया सरकार फिर करती है या तो फिर सरुदलिये मिटिंग बुलाते को बहुत्पुन बुद्धों को ले करके वो भी नहीं करती है तो अब पोजीशन के पास तो क्या बचता है हला करने का सिवा और क्या बचता है हला ही करेंगे प्रेज के माध्यम से सरकार को पत्री लिखेंगे अभी जैसे इतने क्रप्सन के बाते सामने आ रही है जब क्रप्सन के बाते सामने आ रही है तो सरकार क्या करती है कि हम आदिवासी मुकमंतरी इसलिए हमको परिशान कर रहा है जो जाच एजंसिय हो तो करेगी कारवाई आप लोगों के अगाह करने के बावजूद सरकार कहें कि बहुमत के नसे में चूर रही और सब कुछ चलता रहा ने बिलकुल मैं तो कहूंगा कि हमने तो एक नहीं लगता है कि हम सेगड़ों पत्र लिखते हैं कम सकने नौलेजमेंट तो आ जाता है यह मैंने जारकन में देखा है कि यह मुकमंतरी कोई एक नौलेजमेंट तक पावुला मराणी जी से हम बात कर रहे हैं उन्होंने साथ तोर पर कहा कि पिछले तीन सालों में राज जी आगे नहीं बढ़ा है बलकि कई प्रमुक सुदेश कुमार महतों ने भी महा गटबंधन सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया है उन्होंने दूर दर्सन से बातचीत में कहा कि हेमन सरकार के तीन साल युवाओं के साथ विश्वास घात के रहे उन्होंने कहा कि राज जी भर में संसाधनों की लूट मची ह जूट पर जूट बोला जा रहा है तो थोती दलिल का तो कोई जवाब होता नहीं है और चुकि आपके पास जारखण का पैसा है आप मेडिया के मैद्यम से इस पैसे को उड़ा सकते हैं आप अपना परचार परसार अपने पोस्टर टांग के कर सकते हैं लेकिन आपके विकास पोस्टर पे ही दिखेंगे धरा लोती दे रहा हूं तो आप उसको मिलान करों हमिलान करकर हमां के बताईए कि पिछले पान्स साल के अंदर में जो आने वा पीछे जब इन्हाइब पाचछा जर किलोमेटर रोड बनाया मैं 10,000ार किलोमेटर रोड बनाया यही ने होगा आपने क्रिस्टी के छित्र में पिछली सरकार में कि शान के हित्ड में मुल्यों का निर्धारण नहीं कर पूँ नहीं था जुआओं के लिए क्या किया नितिकत निर नहीं जिसके विश्वास पर आप यहां तक आए हैं नितिकत निर नहीं आपके कहां पर हैं किस पड़ाओ पर हैं किस स्टेटस उसका क्या है इसको आपको बताना चाहिए तो यह सारे चीजों पर उनकी कोई चर्चा नहीं होगी वो सुखाड के कल पैसे बाटेंगे और धिनरो पीटेंगे सुखाड एक पृस्तिती है जिस पर सुखाड के उपर बारा सरकर का भी स्वाजोग रहता है अगर किसान के हित में तो पहले सही पदारमंत्री जी लगतार किसान को कई वर्सों से उनके इंकम जेनरेट करने के लिए उनके एक सपोर्ट के लिए वो एक फंड देते आई है सिधे फंड सम्मान दी जोजना के ताहत देते आई है इस तरह का कोई जोजना आपके पास स्टेट में इंडिविज्वल है नहीं किसी भी सेक्टर पे चले जाओ नोकुरियां से लेकर जहां भी चले जाओ जे आप अपना पोथी तो निकाल लो जो प्रोमिस अपने पपलीक को बोला उसको निकाल लीजे रख लीजे और बोलिए नमबर वन एने कर दिया नमबर टू मेंने कर दिया तो आपको मानेंगे कि आपने तीन साल के अंदर में इतना दूर कदम इतना कधम आगे जारकण बढ़ा है ये लगातार ये कहने हैं कि हमने नियूजन निती लेकर में आ गया, 32 खत्यान में लागू कर दी कराने की कोशिस की, OBCR अरक्षन का मुता मैंने सॉल्ब कर दिया, लेकिन सब कुछ वैसे धुलमूर क्या सिर्फ जनता का विश्वाज जीतने की कोशिस या गुमरा करने की कोश जवायन जो पड़ लिख कर खुद को तैयार करके एक्जाम के लिए तैयार किया, जिनका एक बड़ा भौईश कहीं न कहीं उस तैयारी के साथ जुड़ा हुआ था, एक बार में कितनी एक्जाम तैयारी सब खतम हो गया, अब अंदकार में परिस्तितियां क्या है, किसी कॉंग्रेस पार्टी का आज 138 अस्थापना दिवस है, इस उपलक्ष में राजधानी राची के कॉंग्रेस भवन सहीत, राजिभर में कई कारिक्रम आयोजित किये गए, राची कॉंग्रेस भवन में प्रदेश अध्यक्ष, राजिस ठाकु ने ध्वजा रोहन किया और प देक्षो तीन सो उनीच में हुए ही, 270 में प्रखंड कमीटी बन गई, यह हमारे लिए गौरफ की बात है, कि हम संगठन स्थक्ति करण का जो अभ्यान चला रहे थे, जो हमें हमारे प्रभारी आदर्मी अविनास पांडे जी के मार्दर्सन में चलाने का आफसर मिला, निश इसमें कभी कई बात हम लोगों को लगता है कि कुछ कमिया रह गई है, लेकिन हम यह कह सकते हैं, कि सारी कमियों को जैसे पहले पूरा दूर किया है, वह इसे ही आने वाले समय में भी दूर करने का प्रयाद करेंगे केंद्री मंत्री अर्जिन मुंडा ने आज नई दिल्ली में जनजातिय मंत्राले की, अनुशंगी एकाई, नेशनल एजुकेशन सोसाइटी फोर ट्राइबल स्टूडेंट द्वारा आयुजित, कम्पूटर साइंस फंडामेंटल ट्रेनिंग वर्क्सॉप में भाग लिया इस उसर पर स्री मुंडा ने उम्मीद जाहिर करते हुए कहा कि यह कारी करम एकलब्वे मौडल आवास से विद्यालें के शात्रों के लिए कम्पूटर जागरुपता पैदा करने में एक महतपुन कदम के रूप में काम करेगा हजारी बाग के सांसद जैन्त सिन्हा ने आज राची कोडर्मा रेल खंड का निरक्षन कर अधिकारियों को कई दिशा नरदेश दिये इस करम में उन्होंने बताया कि इस रेल खंड का कारे पूर्ण हो चुका है और इसके उद्घाटन के लिए रेल मंतरी को आमंतरित किया गया है स्री सिन्हा ने कहा कि इस रेल लायन के शुरू होने से हजारी बाग समेथ आसपास के जिलों के हजारों लोग लाभान वित होंगे देश भर में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविट के 188 नए मामलों की पुष्टी हुई है कोविट के खिलाप जारी जंग में टीका करन अभियान तेज गती से जारी है देश व्यापी टीका करन अभियान के तहट अब तक दो अरब 20 करोड़ 7 लाग से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं पिछले 24 घंटे में 90 हजार से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं वहीं अब तक 22 करोड़ 38 लाग एतियाती टीके लगाए जा चुके हैं कोरोना को लेकर एक बार फिर से उपजी चिंता के बीच राहत की ख़वरिया है कि केंद्र सरकार के पर्यासों ने देश के अस्पतालों को आक्सिजन के मामले में आत्म निर्भर बना दिया है कम से कम आक्सिजन को लेकर फिक्र करने की अब जरूरत नहीं रही देखे यह रिपोर्ट बीते साल कोरोना की दूसरी लहर ने देश में भारी तबाही मचाई ज्यादतर मौतों की वज़े मरीजों को समय पर और परियाप्त आक्सिजन नहीं मिलना बताया गया लेकिन कहते हैं न कि आवशक्ता ही आविशकार की जननी होती है कि इंदर सरकार के मजबूत इरादों और इमानदार प्रयासों ने बहुती कम समय में देश भर के अस्पतालों में आक्सिजन प्लांटों का ऐसा नेटवर खड़ा किया कि देश तो क्या दुनिया की बड़ी ताक्तें भी ताक्ती रह गई इसी की एक छोटी सी बानगी है राची का मंडल रेल अस्पताल यहां बने 250 लीटर ख्रमता वाले ऑक्सिजन प्लांट से अस्पताल के बेड़ों पर ऑक्सिजन की सीधी और निर्बाद आपूर्ती की व्यवस्ता है राची रेल मंडल के मुख्य चिकिस्सा अधिक्षक डॉक्टर सुशील कुमार बहरा बताते हैं कि लगबक 30,000 से अधिक लाबुक हैं जो मंडल रेल अस्पताल पर भरोसा करते हैं उन्होंने कहा कि इसके अलाबा विपत्ती की घड़ी में जण सामान्य के लिए भी अस्पताल के दर्वाजे 2400 घंटे खुले रहते हैं सहायक मंडल मुख्य चिकिस्सा अधिक्षक डॉक्टर मनीशा वर्मा बताती है कि वैसे तो कोरोना को लेकर लोगों को भैभीत होने की बिल्कुल जरुवत नहीं है और विपरीत परिस्तितियों के लिए वे पूरी तरह से तयार हैं फिर भी लोगों को सजग रहने और कोविट प्रोटोकॉल का पूरा-पूरा पालन करने की सलह देती रहती हैं हर संगर्च हमें लड़ने के लिए ना सिर्फ तयार करता है बलकि पहले से ज्यादा मजबूत बनाता है कोरोना के आबदा के दोरान लोगों की जीवन शैली में बदलाओ और केंदर सरकार दोरा वेक्सिनेशन के व्यापक और क्रांतिकारी अभियान ने जहां एक ओर हमारी इम्मिनीटी को मजबूत किया वहीं अस्पतालों में आवश्यक संसाधन कई गुना बढ़ गए जिसका लाव आने वाले कई वर्षों तक लोगों को मिलता रहेगा राची से अवधिश गौतम के रिपोर्ट राची के सांसध संजै सेठ ने प्रधान मंत्री नरिंद मोदी का आभार जताया है उन्होंने कहा कि वर्ष 2022 में प्रधान मंत्री राची आपदा राहत को से राची लोगसभाश शेत्रे के 26 मरीजों को उपचार के लिए 55 लाख रुपे दिये गये हैं यह राची सांसध की अनुशन सापस स्विकृत किया गया था जिसमें 14 लोग कैंसर से पीड़ित थे से रासी लेने के लिए अधिकृत हैं गुड़्डा के सांसत निशिकांत दूबे ने आज दुमका के सरेया हाठ ठाना शेत्रे में गो तसकरों द्वारा बंगला देश ले जाई जा रही की 150 सेधी गायों को बचाया मौके पर मौजूद पुलीस ने इस मामले में दो तसकरों को गृफ्तार भी किया समाचारों का सिलसिला अभी जारी रहेगा लेकिन उससे पहले लेते हैं छोटा सा विराम समाई कभी किसी का इंतजार नहीं करता देर ना कीजिए यह आपके द्वारा दिया हुआ टैक्स ही है जो आज देश को सुरक्षित और समरिद बना रहा है शिक्षा, स्वास्थे और इंफ्रास्ट्रक्चर की सुविधाओं को देश के कोने कोने तक पहुँचा रहा है करदाता किर्प्या ध्यान ते यदि आपने अब तक निर्धारन वर्ष 2022 ते इसकी अपनी टैक्स रिटन फाइल नहीं की है तो लेट फीज के साथ 31 दिसमबर 2022 तक आप अपनी टैक्स रिटन फाइल कर सकते हैं याद रखें, निर्धारन वर्ष 2022 ते इसकी टैक्स रिटन भड़ने की अंतिम्ति थी है 31 दिसंबर 2022, प्रतेक आई करता था, एक राष्ट निर्माता, समय कभी किसी का इंतिजार नहीं करता, देर ना कीजिए, यह आपके द्वारा दिया हुआ टैक्स ही है, जो आज देश को सुरक्षित और समरिद बना रहा है, शिक्षा, स्वास्थे और इंफ्रस्ट्रक्चर की सुविधाओं को देश के कोने कोने तक पहुँचा रहा है, करदाता किर्प्या ध्यान ते, यदि आपने अब तक निर्धारन वर्ष 2022 ते इसकी अपनी टैक्स रिटन फाइल नहीं की तो आप अपनी रिवाइस्ट रिटन बिना लेट फीज के 31 दिसंबर 2022 तक फाइल कर सकते हैं, याद रखें, निर्धारन वर्ष 2022 ते इसकी टैक्स रिटन भढ़ने की अंतिम्ति थी है, 31 दिसंबर 2022, प्रतेक आई करता था, एक राष्ट निर्माता विराम के बाद खबरे जारखन में फिर से आपका स्वागत है, सावधानी हटी तो दुरगटना घटी, और अगर मामला रसोई गैस का हो, तब तो हमेशा चौकरना रहने की ज़रूरत है, लपीजी की टीम स्कूली बच्चों को सुरक्षा के गुर्ष सिखा रही हैं, ताक भारती प्लस टू है स्कूल के छात्र और उनके वो अभिभावक जिनने घड़ेलू रसोई गैस सिलेंडर से जुड़े सुरक्षा मानदंड समझाय जा रहे हैं, 19 दिसंबर 2022 से 19 जनवरी 2023 तक इंडियन बॉटलिंग प्लांट एलपीजी सुरक्षा उत्सव मना रहा है, और इस दौरान उभुकताओं को घड़ेलू गैस के सुरक्षित उपयोग के गुर सिखाय जा रहे हैं, तो इसलिए हम लोग चाते हैं कि इनको बच्पन से ट्रेन कर सके, प्रिकॉशन्स दे सके, ताकि लपीजी का इस्तमाल और लपीजी को कैसे सुरक्षा से इस्तमाल करना है आयोसील और केपी कंडेन के संजुक्त तत्वावधान में आयोजित इस कारिशाला से कई छात्र छात्राओं और उनके अभिभावकों में जागरुकता आई है, अब ये लोग सावधानी ही सुरक्षित जीवन का मुल मंत्र है, इस फार्मूले को समझने लगे हैं ये भी ध्यान रखना चाहिए कभी भी हम गैस को अन करके और कहीं ना जानी तो बहुत खतरना बुज़कता अगले मेहने तक चलने वाले इस सुरक्षा सप्ताह के जरिए आयोसील लोगों को एलपीजी के सुरक्षित इस्तेमाल के प्रते जागरुक कर रही है, घरिलू गै एमर्जेंसी हेल्प लाइन नंबर से मदद मांगनी चाहिए, वाकई में इंडियन ओयल कॉर्पोरेशन लिमिटेंड और के पी कंडेन गैस एजेंसी गमहरिया ने चातर चात्राओं को सुरक्षा ट्रेनिंग देकर सराहनी ये कारे किया है, ऐसे में देश भर की गैस एजेंसियों को इन से सीख लेकर इस तरह के सुरक्षा कारिकरम चलाने चाहिए, ताकि प्रतेक रसोई गैस उभुकता इसके सुरक्षित इस्तेमाल को लेकर हमेशा गंभीर और सतर्क रहे सराहकिला खरसावा से अनुप मिश्रा की रिपोर्ट नकसली के खिलाब चलाए जा रहे राज्यव्यापी अभियान में पुलिस को आज बड़ी सफलता मिली है राची में पुलिस के समक्ष आज नकसली संगठन भाकापा माववादी के कमांडर अमन गंजु ने सरेंडर कर दिया अमन गंजु पर जारखन पुलिस की ओर से पंद्रा लाग काई नाम और एन आये की तरफ से चार लाग काई नाम घोशित था मुख्यमंतरी हेमन सुरे ने आज राची के मुराबादी मैदान में राष्ट्य खादी एवं सरस महुत्सों का उधगाटन किया जारखन राजे खादी ग्रामद्योग बोड एवं उध्योग विभाग द्वारा लगाए गए इस महुत्सों में 150 से अधिक स्टॉल लगाए गए हैं जिसमें देश भर के उत्पादों का बाजार सजा है इस औसर पर आयोजीत समारों में मुख्य मंत्री ने कहा कि दो वर्सों के कोरोना काल के बाद इस से महुत्सों का आयोजन हो रहा है स्री सोरे ने कहा कि महात्मा गांधी के विचारों के अनुरूप लोगों को स्वादेशी वस्तों का अधिकाधिक उप्योग करना चाहिए आज आप लोगों के मन को और उत्साहित करने के लिए तैयार है लगभग बारा दिन यह मेला का आउजन होगा और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर मुख्य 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 ने किनाए तीन पर कि उप्लक्रिया कहा चुनों के बाव दूलितों आदिवास्यों और उप्वल्सितों के लिए किया काम मुख्य विपक्सिदल भाज़ा पाले कहा है मंसकार घर मोचे परही मिपल्च जनता को किया दिग द्रमित रस्चचार और दूर का राजी में रहा बूल बाला पंद्रा लाग काईनावी नक्सली अमन कंचु ने राची कुलिस के समख्ष किया आज़ी समर्पन चत्रा कुलिस ने एक मावादी समख्ता कुपिया ग्रफतार और राची के मौराबादी में आठ जनुरी तक चलने वाले राच्टे खागी सरस्पेला का मुख्ता किया अमकाटन देशबर के उनकादों का सजावादा